नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जारी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में Cut off के मामले में शासन double BENCH में अपील करेगी या नहीं, इसको लेकर के अभी तक कोई भी रुख स्पष्ट नहीं हो पाया था। दोस्तों, आज दिनांक 8 अप्रैल 2019 को माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसके संदर्भ में एक बयान दिया है, जो कि आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है यदि आप भी इस भर्ती में सम्मिलित हुए थे। तो दोस्तों, इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप Career Bit के इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी किसी नए अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज दिनांक 8 अप्रैल 2019 को माननीय मुख्यमंत्री जी शामली में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। वहाँ पर कुछ अभ्यर्थी जो कि इस भर्ती में सम्मिलित थे, एक बैनर लेकर के उनके सामने प्रस्तुत हुए। दोस्तों, ये बैनर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। बीएड और बीटीसी के योग्य अभ्यर्थियों की गुहार, Cut off नब्बे संतानवे के पक्ष में double BENCH जाए सरकार। दोस्तों, यहाँ पर मैंने अभ्यर्थियों के फेस को ब्लर कर दिया है ताकि उनकी प्राइवेसी मेंटेन रहे। दोस्तों, ये बैनर जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने देखा तो उन्होंने इसके संदर्भ में यह कहा कि उनको बैनर दिखाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, उनकी सरकार में योग्यता को प्राथमिकता दी जाएगी। दोस्तों, इसके साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि बीएड और बीटीसी अभ्यर्थियों को समान अवसर दिए जाएंगे आगे बढ़ने के लिए। दोस्तों, यही सब वक्तव्य आज दिनांक 8 अप्रैल को माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है। और क्या कुछ इसका अर्थ निकल सकता है, या फिर निश्चित तौर पर यह उन सभी बीएड और बीटीसी अभ्यर्थियों के लिए एक राहत वाली खबर होगी कि माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा ऐसे बयान देने से निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ पॉजिटिव उनके लिए ज़रूर रहा है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।